नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने राई मुनिया का पौधा लेकर आया हूं और इसी राई मुनिया के फायदों के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा कि यह राई मुनिया हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। और हाँ दोस्तों, इस राई मुनिया को अलग-अलग भाषाओं में लोग अलग-अलग नाम से भी जानते हैं। बहुत से लोग इसे घनेरी का पौधा कहते हैं क्योंकि यह पौधा बहुत ही घना होता है, एक झाड़ी नुमा होता है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए। इस तरह से यह पौधा झाड़ी नुमा होता है, इसलिए इसे बहुत सारे लोग घनेरी के नाम से जानते हैं। और अंग्रेजी में इस पौधे को ललटाना कहते हैं और झारखंड में इस पौधे को पुटूस के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह बहुत ही सुंदर फूलों वाला पौधा है। इसके कई रंगों में फूल होते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यह गुलाबी है तो यहाँ पर केसरिया है, यानी गुलाबी, केसरिया और पीला, इस तरह से मल्टी कलर होता है इसका। और भी इसके कलर है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, यह फूल या पौधा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है, रंग बिरंगी इसके फूल होते हैं और इसके फल कुछ इस तरह से होते हैं। देखिए, राई के जैसा दिखाई देता है, इसलिए इसे राई मुनिया कहते हैं। फल जब कच्चा होता है तो इस तरह से हरा और पकने के बाद इस तरह से काला हो जाता है और फल खाने में स्वाद में मीठा होता है, इसलिए बच्चे लोग इसे बड़े प्यार से खाते हैं। दोस्तों, यह पौधा एक तरह से बहुत ही अच्छा जड़ी बूटी है, लेकिन लोग नहीं जानते हैं तो इसलिए इसे एक झाड़ी समझते हैं, झाड़ी नुमा पौधा समझते हैं। और देखिए, पत्ते कुछ इस तरह से होते हैं। ये देखिए, पौधे को पहचान लीजिए, फिर उसके बाद मैं आपको इसके फायदे के बारे में बताऊंगा। देख लीजिए ध्यान से। तो दोस्तों, एक तरह से यह जंगली पौधा है, अपने आप ही पूरे भारतवर्ष में उगता है, इसे उगाता कोई नहीं है। और इसके सुंदर सुंदर फूल देखने में बड़े ही मनभावन लगते हैं और फूल गुच्छों में लगते हैं। तो चलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस राई मुनिया के पौधे को यानी घनेरी के पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदों के बारे में जानें कि आखिर हम इसे किस किस रोग में उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला फायदा तो मैं आपको यह बताऊंगा, इस पत्ते में बहुत ही अच्छा महक है, गंध है। अगर किसी के सर में दर्द होता हो, माइग्रेन का दर्द हो या सर्दी जुकाम का दर्द हो, तो आप मात्र इसके पत्तों के पास आकर नाक लगाकर सूंघ लीजिए तो सर का दर्द दूर हो जाता है इसके खुशबू से। इतना अच्छा इसमें खुशबू है और यह खुशबू वातावरण को भी काफी अच्छा बनाता है। अब मैं आपको दूसरा उपाय बताता हूँ। अगर किसी को सर्दी खांसी जुकाम हो तो आप इसके चार पांच पत्ते तोड़ लीजिए और उन पत्तों में काली मिर्च दो तीन दाने और अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा एक इंच का और थोड़ा पुराना गुड़ हो पचास ग्राम तक और 200 सौ एमएल पानी डालकर पकाइए, चाय बनाकर पीजिए तो सर्दी खांसी जुकाम दूर होता है इसके पत्तों के काढ़ा से। और यह दांत के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। अगर किसी के दांत में पैरिया हो, दुर्गंध हो, किसी भी प्रकार का कोई दांत का रोग हो तो देखिए दोस्तों, यह है इस घनेरी का डंटल। इसे आप दतून बनाकर दांतों में रगड़िए तो दांतों के समस्त रोग ठीक हो जाएंगे। दांतों से खून मवाद के आना, दांतों का दुखना, दांतों का सड़ना दूर होगा इस डंटल को चबाकर दांतों पर रगड़ने से। इसलिए जंगल में रहने वाले लोग इसका ही दतून अक्सर करते हैं जब दांतों का कोई बीमारी होता है। और यह दुर्गंध को भी दूर करता है, मुंह के अंदर होने वाले दुर्गंध को। और हाँ दोस्तों, इस पत्ते का काढ़ा बनाकर आप गरारा भी कर सकते हैं, कुल्ली भी कर सकते हैं, तो गले का इन्फेक्शन दूर होगा, मुंह का दुर्गंध दूर होगा। इसके और भी फायदे हैं। इसके पत्तों को पीसकर पेस्ट बनाकर उसमें फिटकरी एक चुटकी और एक चुटकी हल्दी मिलाकर घाव के ऊपर लगाने से वो घाव ठीक होने लगता है, सूखने लगता है। इसके और भी फायदे हैं। जैसे मान लीजिए आपके घर के आसपास में मच्छर है, बहुत अधिक है, तो आप इसके सूखे सूखे पत्तों को ले जाकर जला दीजिए, तो इसके पत्तों से निकलने वाले धुआं से कीड़े मकोड़े, जहरीले कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। यानी यह विषनाशक भी है, जहर को नष्ट करता है, जहरीले कीड़े को मारने का काम करता है। अब आओ दोस्तों, इसके फल के बारे में भी जान ले। इस फल के अंदर बहुत सारे विटामिन तत्व पाए जाते हैं, जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, फाइबर। ये जो चमकने वाला हिस्सा आप देख रहे हैं ऊपर का, इसे फाइबर कहते हैं। ये फाइबर की वजह से ही चमकता है यह फल। और इस फल को अगर हम इस तरह से तोड़ेंगे और तोड़कर दबाएंगे तो इस तरह से इसके अंदर गुद्दे हैं और वह गुद्दा बहुत ही पौष्टिक गुद्दा होता है। इसके सेवन से शरीर का बल बढ़ता है, ताकत बढ़ता है। दोस्तों, इसके पके हुए फल को चूसने से पाचन क्रिया मजबूत होता है और पेट के अंदर जो एसिडिटी होता है वह भी दूर होता है इसके फल को खाने से, चूसने से। दोस्तों, यह बॉडी की स्टेमिना पावर भी बढ़ाने का काम करता है। अगर इस फल को हम रगड़ेंगे तो इसके अंदर देखो बीज भी होता है। बीज बहुत ही छोटा छोटा होता है, ये देखिए।
वह बीज जो है शिवलिंगी जैसा आपको दिखाई देगा, लेकिन इसे धोना पड़ेगा क्योंकि यह काला है और मेरा हाथ भी गंदा हो चुका है। तो दोस्तों, इस तरह से यह एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है, जड़ी बूटी है, लेकिन लोग नहीं जानते हैं, नहीं पहचानते हैं, तो इसका कोई उपयोग नहीं कर पाते हैं। और हाँ दोस्तों, इसके डंठलों में हल्के फुल्के कांटे भी होते हैं। ये देखिए, कांटे भी मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत हल्का कांटा होता है। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक।